नमस्कार, विद्या की क्लास में आपका स्वागत है। आम आदमी की ज़िंदगी में हम एक वर्ड बहुत सुनते हैं, रास्ता चलते, घर में, चौपाल पे, मार्केट में, कि महंगाई बहुत बढ़ गई है जी, बजट, घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है। ये महंगाई क्या है, इसी पे हम बात करेंगे कि महंगाई क्या है और सीधे सीधे ये अर्थव्यवस्था और बजट से कैसे जुड़ी हुई है। इसके लिए इंग्लिश में एक शब्द इस्तेमाल किया जाता है Inflation, जिसको यदि शुद्ध हिंदी रूपांतर करें तो उसे मुद्रास्फीति बोलते हैं। और दूसरा वर्ड इस्तेमाल किया जाता है Deflation, और उसको हिंदी में अप अपस्फीति बोलते हैं। दोनों एकदम 180 डिग्री पे एक दूसरे के आ, आ, एक दूसरे दूसरे छोर पे खड़े हैं। जो मुद्रास्फीति के एकदम अगेंस्ट होती है अपस्फीति। सबसे पहले बात मुद्रास्फीति की, महंगाई की। होता क्या है कि बाज़ार जो चलता है वो डिमांड एवं सप्लाई पे चलता है, यानी कि जिस चीज़ की मांग ज़्यादा होगी वो स्वाभाविक है कि उसकी कीमत बढ़ने की गुंजाइश ज़्यादा रहती है। और यदि किसी वजह से, नेचुरल कैलेमिटी की वजह से या उत्पादन कम होने की वजह से यदि सप्लाई कम हो गई तो उसकी कीमत बढ़ने लगती है। इसी को मुद्रास्फीति या महंगाई बोलते हैं। आ, होता क्या है मुद्रास्फीति और महंगाई की स्थिति में कि इसको दूसरे तरीके से आप इसको यूँ भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि आप कोई एक साल पहले सामान खरीदे थे सौ रुपये में और वही सामान आपको ज़रूरत पड़ी घर में, तो इस साल भी आपने ख़रीदा, इस साल आपने ख़रीदा एक सौ दस रुपये में। तो ये जो दस रुपये का अंतर आया, ये दस रुपया जो है उस आ, मुद्रा की कीमत में गिरावट आ गई, पैसे की कीमत में गिरावट आ गई। इसी को Inflation बोलते हैं। अब Inflation होने के क्या कारण हैं? तीन कारण बड़े हैं। पहला, कोई नेचुरल कैलेमिटी हो गई, उत्पादन कम हो गया, आ, उस साल पैदावार अच्छी नहीं हुई किसी वजह से, तो एक तो ये कारण है कि भाई उसकी डिमांड जो है बड़ा उतनी ही है और सप्लाई घट गई। दूसरा क्या होता है, कई बार सरकारें क्या होती है कि गैर योजनागत चीज़ों में ज़्यादा खर्च कर देती है, तो जब गैर योजनागत चीज़ों में ज़्यादा आपने खर्च कर दिया तो लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा आ जाता है। जब पैसा ज़्यादा आ जाता है तो वो उसको खर्च करेगा, जब खर्च करेगा तो रुपये की कीमत ऑटोमेटिकली कम हो जाती है, क्योंकि उसके पास जब ज़्यादा पैसा हो गया, मार्केट में ज़्यादा पैसा हो गया, तो वो रुपये की कीमत ऑटोमेटिकली पैसे की कीमत कम हो जाएगी और आप सामान खरीदेंगे ही खरीदेंगे, उसे बाज़ार में खर्च करेंगे ही करेंगे। तीसरी स्थिति क्या होती है कि जो विकासशील देश है या इवन जो विकसित देश भी है, उनके यहाँ भी घाटे की भरपाई के लिए जब सरकार जो है नोट छापने लगती है एक्स्ट्रा, तो जैसे ही सरकार नोट एक्स्ट्रा छापा और मार्केट में वो सर्कुलेशन में आया तो भी उससे फ़र्क पड़ता है महंगाई पे। तो देखते होंगे कि आरबीआई बीच बीच में जो है कई बार आरबीआई से repo rate, reverse repo rate बढ़ाने घटाने की अपेक्षा होती है, वो उस पर उस पर सख्त रहता है। वो ये ये सब कुल मिला जुला के महंगाई को ही नियंत्रित करने की कवायद होती है। ठीक इसी तरह से यदि Deflation की बात करें तो Deflation में क्या होता है कि उसमें जो है आप क्या इसमें तो डिमांड बढ़ जाती है और सप्लाई घट जाती है, और उसमें क्या है कि उसमें सप्लाई बढ़ जाती है। यानी कि मान लीजिए कि किसी कंपनी ने कोई एक गाड़ी बनाई और उसकी मॉडल वो चल गई तो और भी कंपनियों ने उस गाड़ी को बना लिया और नतीजा ये हुआ कि बहुत ज़्यादा उस मॉडल की गाड़ी आ गई। अब जो है सप्लाई बढ़ गई और डिमांड बढ़ी नहीं, डिमांड उतनी ही रही, तो फिर वो अपस्फीति की तरफ चलने लगते हैं, Deflation की तरफ चलने लगते हैं। ठीक इसी तरह से मान लीजिए कि बैंकों ने जो है, इसके भी तीन कारण, एक कारण ये हो गया, दूसरा कारण ये हो गया कि बैंकों ने मान लीजिए कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिया तो मार्केट में जो है मुद्रा की पैसे की सप्लाई जो है कम हो गई, तो यह ऐसी स्थिति बन जाती है, अपस्फीति की स्थिति, Deflation की स्थिति बन जाती है। और, और भी कुछ इसी तरह के मिलते, मिलते जुलते कारण है जिसकी वजह से अपस्फीति यानी कि Deflation बनता है। उसमें क्या होता है कि जस्ट जो मुद्रास्फीति में होता है उसके अगेंस्ट होता है और ये अपस्फीति जो है आपको जो है मंदी की तरफ ले जाता है और जब मंदी की तरफ जाते हैं तो बेरोजगारी बढ़ने लगती है और बहुत सारी संकट पैदा हो जाता है। इसलिए माना यह गया है कि Inflation और Deflation में जो है बैलेंस रहना चाहिए। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी Inflation या Deflation की बात हो रही है ये निर्धारित अवधि की बात होती है, ये नहीं कि एक दिन में कोई चीज़ बढ़ गई या घट गई तो वो Inflation या Deflation हो गया। और दूसरा चीज़, जब भी हम तुलना करते हैं इसकी तो सामान्य कीमत को केंद्र बिंदु में रख करके उसका, उसकी तुलना करते हैं। तो कोशिश किए हैं Inflation और Deflation आपको बताने की, आगे फिर कोई ऐसा ही इशू लेकर के आएंगे और आसान शब्दों में आपको बताने की कोशिश करेंगे। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट ज़रूर लिखिए। Thank you.